मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं Vaibhava Nath Sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे 4 अप्रैल के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2075 मास चल रहा है चैत्र का, तिथि कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, गुरुवार का दिन है, नक्षत्र है उत्तरा भाद्रपद, योग है ब्रह्मा और करण है शकुनी। <clears throat> तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए, व्यापारी बंधु, नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन आपके हित में, आपके पक्ष में बनता दिखाई देता है। आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिले। दिन आज आपके लिए बहुत ही विशेष शुभ बनता है। ओम बम बटुकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक थकान और उदासीनता को आप अपने ऊपर हावी ना होने दें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज पूर्व निर्धारित कार्य को अगर आप लक्ष्य को ध्यान में रख करके मेहनत करेंगे, परिश्रम से काम में लगेंगे तो सफलता प्राप्ति के संकेत बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं। शनि चालीसा का पाठ करना और किसी काले कुत्ते को इमरती देना आज आपके लिए बहुत अच्छा उपाय हो सकता है। मेहनत में कमी आपको आज नहीं करनी चाहिए, परिश्रम से पीछे मत हटिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों को व्यापार वगैरह तो ठीक चलेगा, लेकिन स्वास्थ्य में थोड़ी दिक्कत आ सकती है, खासतौर पर उदर यानी पेट से या सिर से संबंधित कोई प्रॉब्लम, मस्तक पीड़ा, सिर दर्द वगैरह, सिर का भारी रहना, माइग्रेन वैसी समस्या कुछ आज हो सकती है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। चिंता मुक्त रहने के लिए योग प्राणायाम का सहारा लेना चाहिए और भगवान श्री सीताराम जी की पूजा आराधना करें। ज़्यादा आप ना बोलें, सोच समझ करके नपातुला बोलें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज कोई नई व्यापारिक शुरुआत और विदेश प्रवास करने से बचना चाहिए। तो जो भी बिजनेस डील वगैरह आज आप कुछ अगर एग्रीमेंट वगैरह साइन करना चाहते हैं, कुछ करने जा रहे हैं, तो उसको एक दो दिन के लिए अच्छे उपयुक्त समय के लिए टाल सकते हैं और घर से बाहर आज कहीं रात में आपको स्टे भी नहीं करना चाहिए। देवी दुर्गा की पूजा आराधना करें, लक्ष्मी चालीसा वगैरह का पाठ करते हैं, दुर्गा चालीसा वगैरह का पाठ करें करते हैं तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। व्यर्थ की बातों में खुद को लगा करके अपना बहुमूल्य समय आप नष्ट न करें। सिंह राशि। <clears throat> Singh राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपके क्रोधी स्वभाव से घर में अशांति फैल सकती है, तो अपने गुस्से को, अपने क्रोध को आज आपको नियंत्रण रखना चाहिए और परिवार में छोटे बच्चों की गतिविधियों को, उनकी एक्टिविटीज़ को आज आप थोड़ा सा मॉनिटर करिए। उनके कुछ एक्टिविटी से आपको आ, सामाजिक मान सम्मान की हानि हो सकती है। निराश किसी भी स्थिति में नहीं होना है। भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करना, ओम विष्णवे नमः मंत्र का 108 बार जाप करना और किसी गरीब को भरपेट भोजन कराना आज आपके लिए बहुत अच्छा उपाय हो सकता है।
कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए अपनी मधुर वाणी और लोकप्रिय व्यवहार के कारण आप लोगों के प्रिय पात्र आज बन सकते हैं। बच्चों की एक्टिविटीज़ को, उनकी गतिविधियों पर आपको आज नियंत्रण लगाने की ज़रूरत है। भगवान गणेश की पूजा आराधना करना, गणेश चालीसा का पाठ करना और तनाव ना लेना आज आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार में अप्रत्याशित आर्थिक लाभ की स्थिति आपके लिए बनती है। साथ ही साथ कार्यक्षेत्र में पार्टनर के साथ कुछ टकराव और अहम का टकराव, ईगो क्लैशेस की स्थिति आ सकती है, तो उससे आप बचिए। माँ काली की आराधना करें और गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान बिल्कुल भी न करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए सरकारी काम में सफलता मिलेगी तथा मित्रों और स्नेहीजनों से लाभ आपको मिल सकता है। वृद्ध की सेवा करनी चाहिए। श्री सूक्त का आज आपको पाठ करना चाहिए। एक से अधिक प्रेम संबंध रखने से बचना होगा। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको शारीरिक रूप से अस्वस्थता का अनुभव हो सकता है, तो अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। धार्मिक स्थान में समय व्यतीत करें और वहां बैठ करके शिवलिंग के आसपास या किसी भी मंदिर में महामृत्युंजय मंत्र का आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा जाप कर सकते हैं। मैं कोई संख्या निर्धारित नहीं कर रहा हूँ, 101 या 501, जितना कर सकते हो आपको अपने तरफ से ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए, तो आपके हेल्थ इश्यूज जो है वो कंट्रोल होंगी। परिवार की बात या सुझाव को आप अनदेखा बिल्कुल भी न करें। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए मानसिक स्थिति आज अच्छी रहने वाली है। तनाव मुक्त रह पाएंगे। जो काम रुके हुए थे, जिन कामों में बार बार विघ्न आ रहे थे, वो काम आज आपके बन सकते हैं। सफ़ेद वस्तु का दान करना चाहिए, हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए और क्रोध करने से बचना चाहिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज उत्साह में कमी आने से स्फूर्ति घटती हुई सी प्रतीत होगी। काली वस्तु का दान करें, बजरंग बाण का आप पाठ करें और किसी की निंदा करने से आज आप बचें। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में उच्च पदाधिकारियों से सावधान रहना पड़ेगा। लाल वस्तु का दान करना चाहिए और साथ ही साथ अगर आप कर सकते हो तो राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करना होगा। आत्मविश्वास में किसी भी तरीके से कमी मत होने दीजिए। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय के बारे में। अभी हाल फिलहाल में आ, किसी दर्शक ने आ, मुझे WatsApp मैसेज किया और मुझसे ये पूछा कि आप हमें एक लिस्ट बता दीजिए कि किस तिथि में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। तो अभी लगातार मैं इस पर रिसर्च कर रहा हूँ। शास्त्रों में जो चीज़ें मुझे अभी हाथ लगी है फ़िलहाल मैं ये जानकारी आपको दे देता हूँ। आगे भी इससे जुड़ी हुई जो जानकारी मुझे मिलेगी वो मैं आपको ज़रूर दूंगा। <clears throat> द्वितीया की तिथि में हर महीने में दो बार द्वितीया पड़ती है, हर पक्ष में एक बार पड़ती है, शुक्ल पक्ष में, कृष्ण पक्ष में। तो किसी भी द्वितीया में, इसमें किसी पक्ष की बात नहीं हो रही है कि शुक्ल पक्ष की द्वितीया या कृष्ण पक्ष की द्वितीया, यहाँ तिथि की बात हो रही है। जितनी भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो उन पर्टिकुलर तिथि में नहीं की जानी चाहिए। तो द्वितीया की तिथि में बृहति यानी छोटा बैगन या जिसे कटेहरी भी कहते हैं वो नहीं खाना चाहिए, ये खाना निषिद्ध बताया गया है। ये ब्रह्म वैवर्त पुराण के ब्रह्मखंड में इसका उल्लेख मिलता है। रविवार के दिन स्त्री सहवास, स्त्री प्रसंग यानी फिजिकल रिलेशन वगैरह नहीं किया जाना चाहिए, तिल का तेल नहीं खाना चाहिए और शरीर में उपटन वगैरह तिल के तेल आदि का बना करके नहीं लगाना चाहिए रविवार के दिन, संडे के दिन। ये भी ब्रह्मवैवर्त पुराण के ब्रह्मखंड में मिलता है इसका रेफरेंस। रविवार के दिन मसूर की दाल, अदरक और लाल रंग का साग, लाल वाला जो साग होता है वो नहीं खाया जाना चाहिए। ब्रह्मवैवर्त पुराण के श्री कृष्ण खंड में इसका उल्लेख प्राप्त होता है। रविवार के दिन कांसे के पात्र में भोजन करना पूरी तरीके से वर्जित बताया गया है। ब्रह्मवैवर्त पुराण के श्री कृष्ण खंड के पचहत्तरवें सूक्त में इसका उल्लेख मिलता है। इसी तरीके से स्कंद पुराण के अनुसार रविवार के दिन बिल्व वृक्ष का पूजन अवश्य किया जाना चाहिए। बेल के पेड़ का, बिल्व वृक्ष का पूजन रविवार के दिन पर खास तौर से किया जाना चाहिए। इस पूजा को करने से जाने अनजाने हुए पाप और स्कंद पुराण में यहाँ तक कहा गया कि ब्रह्म हत्या से के समान या ब्रह्म हत्या का जो महापाप है वह भी नष्ट हो जाता है। और ये भी स्कंद पुराण में कहा गया है कि अगर आप बेल के पेड़ की पूरी विधिवत पूजा ना कर सकते हो खासतौर पर रविवार के दिन, तो सिर्फ बेल के पेड़ को स्पर्श कर लेने मात्र से आपके जाने अनजाने पाप और यहाँ तक कि ब्रह्म हत्या के समान पाप भी अगर कोई है, इस जन्म का है, पिछले जन्म का है, तो उससे मुक्ति मिलती है। तो मित्रों, मेरा प्रयास अभी लगातार जारी है। इस तरीके की और भी जानकारियां जो भी आप लोगों तक मैं पहुंचा सकूं अपने अगले एपिसोड्स में, आने वाले एपिसोड्स में। हर एक एपिसोड में हम लोगों का यही प्रयास होता है कि पहले से बेहतर आपको इन्फॉर्मेशन दी जाए, अच्छी से अच्छी जानकारी दी जाए। जब भी मैं कंटेंट राइट करता हूं तो हर दिन ये सोच करके कंटेंट राइट करता हूं कि इस बार जो हम लोग रिकॉर्डिंग करेंगे उसमें पहले से बेस्ट कंटेंट जाना चाहिए। तो हम लोगों का प्रयास जारी है और आपकी क्वेरीज आती रहती हैं तो हमें पता लगता है कि आपके क्या इंटरेस्ट की चीज़ें हैं, किस विषय पर हमें आ, काम करना चाहिए, कौन सा कंटेंट आपके इंटरेस्ट का है जो आपको उपलब्ध कराया जाए। तो आप अपने मैसेजेस हमें ईमेल और WatsApp के माध्यम से भेज सकते हैं। आशा करता हूं कि जो जानकारियां आपको मेरे यूट्यूब चैनल से मिलती हैं ये निश्चित ही आप लोगों को पसंद आती होंगी। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। नमस्कार।
नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel vaibhava1। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं, उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।